ये आप लोगों को दिखाने के लिए मेरे पास ढेर सारा डाटा है। यहाँ पे देखिए एक सूचना जो डी डब्ल्यू से वहाँ पे नोटिस जारी किया गया था, तो उसके बारे में भी बात करूँगा। इसके अलावा डायरेक्टली हम मुद्दे पे आएंगे कि भाई रिजेक्ट हो चुके जो भी फॉर्म हैं उनमें आखिरी उम्मीद क्या है, उनको क्या काम करना है जिससे कि उनका फॉर्म जो है वो वेरीफाई किया जा सके। इसके अलावा फंड जो है और छात्रवृत्ति भेजने को लेकर एक अपडेट है, एक गुड न्यूज़ है, उसके बारे में भी बातें करने वाला हूँ। कई सारा आर्टिकल्स आपको दिखाऊंगा। वीडियो काफ़ी लेंदी होगा लेकिन बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव। वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दूं कि आज दोपहर 12 बजे मैं ट्विटर पे कैंपेन करने वाला हूं, ट्वीट करने वाला हूं। किनके लिए? जिन भी छात्रों का फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है उनके लिए। तो देरी किस बात की, वीडियो को कंप्लीट वॉच करना और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा ट्विटर का या फिर कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर से जाना, फॉलो। बाकी का ज-, मैं सारी जगह जो है उसको लिंक दे दूंगा, आप लोग जुड़ो, ज़्यादा से ज़्यादा रिट्वीट करना, शेयर करना। देखो सभी लोग एकजुट नहीं होंगे तो फिर ये चाहो कि रिजेक्ट होने के बाद भी छात्रवृत्ति का फॉर्म वेरीफाई हो जाए तो फिर ये मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। वीडियो को शुरू करूँ लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं so please make sure to subscribe. देरी ना करो, तुरंत करो सब्सक्राइब। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सारी जानकारी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्टेटस की एजेंसी के द्वारा जो एफिलिएटेड एजेंसी है उनके द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया है और ये करीब हज़ारों की संख्या में, लाखों की संख्या में फॉर्म के साथ ऐसा हुआ है। दो यूनिवर्सिटी में ज़्यादा ये समस्या हुई है कि के टी यू के जो छात्र हैं उनके साथ और दूसरा कानपुर यूनिवर्सिटी के जो छात्र हैं उनके साथ। तो इन्हीं सारी चीज़ों के रिगार्डिंग ट्विटर पे ट्वीट होगा, उसके बारे में फर्दर बात करेंगे। जावेद मुस्तफ़ा ने एक ट्वीट किया था कल की डेट में, जिसमें उन्होंने असीम अरुण जो कि समाज कल्याण मंत्रालय जिनके कंधों पर है, उनसे फंड ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है, जिनका वेरीफाइड है और जिन कई सारे छात्रों का बिना कारण ही रिजेक्ट कर दिया गया, उन्हीं सारी चीज़ों पर ट्वीट किया था। इस पर हम भी ट्वीट करेंगे। यहाँ पे देखिए कई सारे छात्रों का तो भाई बैंक का जो इशू था, आई एफ सी कोड नहीं मैच कर रहा था, बैंक नेम एक दूसरे से रिलेटेड नहीं था, इन्हीं सारी चीज़ों के चलते जो है फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया। हालांकि बैंक से जो रिजेक्शन हुआ है इसके रिगार्डिंग डी डब्ल्यू से एक नोटिस है उसको दिखाऊंगा, और अफिलिएटेड एजेंसी का क्या तामझाम है, क्या ये दोनों चीज़ें दुरुस्त किया जा सकता है। देखो एक चीज़ मैं आपको अभी क्लियर कर दूँ, आगे बता सकता था लेकिन अभी बता देता हूँ। एक वो छात्र जिनका अफिलिएटेड एजेंसी वाला इशू है वो पंद्रह मार्च तक सही हो सकता है, दूसरा बैंक से रिजेक्ट वालों के लिए भी संभावनाएं हैं, तो उन्हीं सारी चीज़ों पे हम बात करेंगे। बाकी किसी छात्र का अगर फॉर्म रिजेक्ट हो गया तो कोई चांस नहीं। देखिए यहाँ पे एक स्टूडेंट का कुछ इस प्रकार से रिजेक्ट हुआ है कि applied for ITI course more than six year from high school. एक नियम होता है कि भाई हाई स्कूल के छः साल बाद आप आईटीआई में एडमिशन नहीं ले सकते, क्योंकि आईटीआई जो है वो डिप्लोमेटिक लेवल का कोर्स है और डिप्लोमेटिक लेवल मतलब आपको विद इन टू ईयर्स इन्हीं सारी चीज़ों में एडमिशन ले लेना चाहिए, फोर ईयर्स हद्दी हद्दा चार साल पाँच साल, लेकिन छः साल के बाद आप लोगे तो फिर मान्य नहीं होगा, इसके कारण रिजेक्ट कर दिया गया है। ये रूल रेगुलेशन के क्राइटेरिया में आता है।
देखिए एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ की अपडेट है। इस डिस्ट्रिक्ट का देखिए आपको बता दूँ, सुल्तानपुर का एक स्टूडेंट था, उसने बजट भेजा है कि टोटल कितने छात्रों का फॉर्म जो है अग्रसारित किया गया, टोटल कितने लाभार्थी हैं, टोटल कुल कितना अंतरित बजट है, तीन सौ इक्यावन करोड़ रुपए। यही सारी चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए टॉप पर टेन है डिस्ट्रिक्ट समरी फ़िज़िकल, तो यहाँ पे कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं तो सारा कुछ यहाँ पे दिया हुआ है भाई। प्रयागराज है, आजमगढ़ है, गाजीपुर है, जौनपुर है, अम्बेडकर नगर है, वाराणसी है, गोरखपुर है, अयोध्या है, प्रतापगढ़ है। तो आप इन सारी चीज़ों को देख सकते हो कि मतलब ऐसा समथिंग है कि टोटल रजिस्ट्रेशन कितने हुए। तो वहीं पे कुछ बिंदुओं पे मैं आपको डायरेक्टली ले चलना चाहूँगा, जहाँ से आप देख सकते हो कि जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी से डिजिटल सिग्नेचर से लाख डाटा के आधार पर कोषागार के ई पेमेंट के तहत pFms प्रणाली के थ्रू छात्रों का पैसा 10 मार्च 2023 तक भेजे जाने की प्रक्रिया, और ये 20 तक चलेगा, यानी कि आज से 20-25 तक आप लोगों का पैसा जो है वो ताबड़तोड़ आपके खाते में भेजा जाएगा। हालांकि कई सारे छात्रों का तो नहीं भेजा जा रहा है, लेकिन हाँ अब जो डेट शीट था, जो नोटिस था, नोटिस में तो यही लिखा है, समझ रहे हो। अब जब नोटिस को ही अधिकारी नहीं फॉलो कर पा रहे हैं, नोटिस को ही शासन और प्रशासन नहीं फॉलो कर पा रहा है, तो हम आप कितना मतलब बता दें, चीज़ें एक्यूरेट तो नहीं हो सकती ना। जैसे अब मैं बता रहा हूँ सौ में से अस्सी चीज़ें सही हो गई, बीस गलत, तो भाई सौ के सौ तो सही नहीं हो रही हैं। यहाँ पे तो बाकायदा नोटिस जारी कर दिया जा रहा है, वो चीज़ें तो फॉलो ही नहीं हो पा रही हैं। फिर भी जो भी आपका भाई मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ वो जेन्युइन है और सही इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। ये मैं नहीं, कमेंट सेक्शन में स्टूडेंट खुद ही ट्रस्ट करते हैं, बताते हैं। बाकी का 12 बजे मैं फिर अगेन आपको रिकॉल करा दूं, ट्विटर पे ट्वीट करने वाला हूं, तो आप लोग 12 बजे के पहले देख रहे हो तो फॉलो करके जुड़ जाओ, इंतज़ार करो ट्वीट होने का। 12 बजे के बाद वीडियो देख रहे हो तो ट्विटर पे जाओ, रीट्वीट करो, शेयर करो और फॉलो तो ज़रूर से कर लेना, लिंक इन डिस्क्रिप्शन, और दोस्तों में शेयर करो, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करो। मैं आप लोगों के लिए इतना कर रहा हूँ, सोचो रिजेक्टेड वालों छात्र को आप फॉर्म वेरीफाई कराने के प्रयास में हूँ, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब और शेयर नहीं कर सकते, छोटा सा काम। आई होप कि आप लोग बखूबी अदा करोगे। देखिए छात्रवृत्ति से जुड़ी अपडेट पानी हो, scholarship का पैसा चेक करना हो तो आपको क्रोम पर सरकारी जॉब फाइंड या फिर गूगल सर्च इंजन पर टाइप करके सर्च करना है। पहला इंटरफेस देखने को मिल जाएगा नीचे। तो आपको क्या काम करना है, यहाँ पे देखिए आप army rally, UP scholarship status, air force, Agniveer, कई सारा latest update, form, vacancy, result तो जान ही सकते हो। यहाँ पे देखिए UP scholarship status 2022-23 ऊपर ही आपको देखने को मिल जाएगा। कुछ नहीं करना है, सीधा सा सिंपल सा स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे चले आना है। यहाँ पे कई सारा इंपॉर्टेंट डेट शीट दिया हुआ है। तो सबसे पहले आप लोग अपना स्टेटस चेक करो, क्योंकि स्टेटस काफ़ी छात्रों का बदल रहा है और ऐसे में आपको अपना स्टेटस चेक कर लेना है कि स्टेटस आपका जो है वो मतलब जो है ओपन हो रहा है कि नहीं। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मतलब इशू आ रहा है क्योंकि स्टेटस जो है वो चेक करने का था और इन्हीं सारी चीज़ों के रिगार्डिंग मैंने आपको बता रखा है। तो आप लोग अपना pFms के थ्रू यहीं से पैसा चेक करो और स्टेटस भी देख सकते हो। बाकी सापरस्त लोग नहीं हो। यहाँ पे देखिए verified recommended by district scholarship committee, ध्यान से देखो दस तीन दो हज़ार तेईस की डेट में, यानी कि कल की डेट में भी फॉर्म जो था वो वेरीफाई हुआ बड़ी संख्या में, तो रिजेक्ट भी हुआ। और इन्हीं सारी चीज़ों को आपको चेक कहाँ से करना है इस पर अभी हम बात कर दी है। बाकी का आज शाम तक अभी देखोगे ना तो कई सारे छात्रों का जिनका पेंडिंग था वो सारा स्टेटस बदल जाएगा। यहाँ पे देखिए एक स्टूडेंट है, इनका कहना है वेरीफाई हो गया सबका मेरी यूनिवर्सिटी में, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती लैंग्वेज यूनिवर्सिटी जो कि लखनऊ में स्थित है, और वहाँ के छात्र ने बताया कि भाई सभी का फॉर्म जो है वो वेरीफाइड हो चुका है। बड़ी अच्छी बात है जिन भी छात्रों का फॉर्म वेरीफाइड हुआ है। देखिए <clears throat> जमा कराया फिर भी रिजेक्ट हो गया, भाई कोई समाधान बताएँ। आज फिर डी डब्ल्यू ऑफिस गया था, वहाँ बता रहे थे कि ऑप्शन नहीं आ रहा है बैंक से रिजेक्ट होने का। इसके अलावा इनकी तरफ से कोई ऑप्शन होता तो ये वेरीफाई कर देते, यानी कि बैंक से आ, कोई ऑप्शन ही नहीं, बैंक वाला इशू काफ़ी समस्या कर रहा है। तो कई सारे छात्र ऐसे हैं जिनका सत्यापित अब की डेट में किया गया है और ये समस्या ये काफ़ी तेज़ी के साथ पंद्रह तक सही कर दिया जाएगा जिनका सत्यापित नहीं किया गया था। तो इसीलिए मैं कहता हूँ वीडियो को पूरा देखो। Prakash EDUTECH आपको जेन्युइन और ऑथेंटिक अपडेट मिलेगा, इस बात की गारंटी मैं लेता हूँ। बाकी अगर आप वीडियो को पूरा देखते हो तो आपको कोई सवाल आपके जहन में नहीं होगा जो आप कमेंट करके पूछते हो ना परेशान होकर, वो पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि सारा कुछ मैं वीडियो में बाकायदा अच्छे से कवर कर देता हूँ कि कमेंट की ज़रूरत ही ना पड़े। मेरा scholarship चार फरवरी को वेरीफाई हो गया लेकिन अभी तक नहीं आया, इंतज़ार करो। आज से कहा गया था ग्यारह से पच्चीस तक, अब कब भेजेंगे कब मिलेगा ये तो भगवान जाने, लेकिन जो डेट शीट थी वो मैंने आपको बता दिया। दस तीन दो हज़ार तेईस की डेट में फॉर्म रिजेक्ट भी हुआ। रिजेक्ट क्यों हुआ भाई? रिस्पांस पेंडिंग था pFms से, यानी कि देखो अगर सही डाटा दिखा तो वेरीफाई इन्होंने कर दिया, बाकी कोई समस्या दिखी आपके फॉर्म में, कोई भी इशू हो छोटी बड़ी, तुरंत इन्होंने रिजेक्ट कर दिया, क्योंकि लास्ट डेट रिजेक्शन का कल ही था। अब यूनिवर्सिटी ने कहा कि भाई हम मास्टर डाटा पंद्रह तक मुहैया कराएंगे और जो भी छात्र, देखिए इसी नोटिस के बारे में मैं बात कर रहा था, बाकायदा नोटिस जारी हुआ है। सूचनार्थ समस्त छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि जिन छात्रों की छात्रवृत्ति स्टेटस में रिजेक्टेड बाय बैंक प्रदर्शित है वे आवेदन यहाँ पे देखिए हस्ताक्षरित के पोर्टल पर एनआईसी लखनऊ द्वारा केवल रिजेक्ट मोड में ही प्रदर्शित होने के कारण जिला स्तरीय समिति का जो समिति थी उसने रिजेक्ट कर दिया। और ये नौ तीन को इन्होंने एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग किया निदेशालय में, जिसमें उन्होंने बताया कि छात्रों की तरफ से कोई गलती नहीं है, फिर भी ऐसी समस्याएं आ रही हैं और मजबूरन इनको रिजेक्ट करना पड़ा। तो उसके संबंध में निदेशालय लखनऊ द्वारा विचारोपरांत माह अप्रैल 2023 में ऐसे समस्त छात्रों का डाटा पुनः सुधार हेतु वेबसाइट खोली जाएगी। यानी कि आप लोगों के रिजेक्टेड बाय बैंक वाले छात्रों के सोल्यूशन के लिए अप्रैल में फिर से डाटा ओपन किया जाएगा, पोर्टल ओपन किया जाएगा और ऐसे छात्रों को सुधार किया जाएगा और अप्रैल मई तक पैसा जो है वो खाते में भेजा जाएगा। यानी कि अगर आप समझो कि ये प्रक्रिया सिर्फ इकतीस मार्च तक है तो ये गलत होगा, क्योंकि अप्रैल मई पूरा जो है ये प्रक्रिया चलने वाला है। तो आप लोग समझ गए बाकायदा नोटिस के माध्यम से। <clears throat> देखिए तो चैनल को तो आप सभी लोग आंख बंद करके सब्सक्राइब करो और दोस्तों में शेयर करो। आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, कई सारे लोग वीडियोस देख के निकल जा रहे हैं। तो होता है ना कि जब आप सब्सक्राइब करने में सोच रहे हो कि क्या हम सब्सक्राइब करें, तो ऊपर वाला भी सोचता है क्यों इसको छात्रवृत्ति मिले। <laughs> अपना समझो, बाकी क्या यही सब कहानी है। कई सारा आर्टिकल है, एक छोटा सा आर्टिकल है उसको कवर करते हैं, उसके बाद फिर बताते हैं आपको सारी कहानी की क्या है पूरा माजरा। तो यहाँ पे आपको दिखा दूँ, बता दूँ, देखिए ट्विटर का हमारा जो लिंक है वो आपको मतलब आईडी देखने को मिल जाएगा, Prakash Dubey, Prakash EDUTECH, Prakash Dubey at the rate ग्यारह ज़ीरो नौ। तो आप लोग इसको भी टाइप करके सर्च करते हो तो भी आ जाएगा। एक हज़ार पंचानवे फॉलोअर्स हैं, यानी कि साथ ही जुड़े हैं। तो आप लोग भी जुड़ो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ोगे, ज़्यादा से ज़्यादा रिट्वीट करोगे, शेयर करोगे, तभी इफेक्टिव होगा। अदरवाइज़ आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ, पचास सौ रिट्वीट और शेयर से कुछ नहीं होने वाला है। समझ गए? बाकी का इस वीडियो, ये वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है, नेक्स्ट वीडियो में दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को मैं कवर करूँगा। तो आई होप कि आप लोग उस वीडियो को देखने के लिए ट्विटर पे तमाम सारे आप लोगों की आवाज़ उठाने के लिए और तमाम सारी ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके अब तक जुड़ चुके होंगे हमारे साथ। दोस्तों में शेयर ज़रूर करना, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सही इन्फॉर्मेशन पहुँचे और रिजेक्ट उनका फॉर्म है तो उनकी भी मदद हो सके। चलिए हम जल्द ही मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thanks for watching Prakash EDUTECH. जय हिंद, वंदे मातरम।